नमस्कार, स्वागत है आपका himwant pradesh news में। मैं हूं भानु प्रकाश नेगी। हिमवंत प्रदेश न्यूज के खास मुलाकात कार्यक्रम में आज हमारे साथ खास शख्सियत डॉक्टर राजीव शर्मा, जो किसी परिचय के मोहताज नहीं है। सर, आपका हमारे चैनल में स्वागत है।
बहुत धन्यवाद नेगी जी कि आपने सुदूर इंटीरियर को में काम करने वाले डॉक्टरों को इंटरव्यू के लिए चुना। बहुत बहुत धन्यवाद।
जी। और डॉक्टर साहब का एक परिचय मैं आपको वर्तमान समय में दे दूं कि डॉक्टर साहब सीएमओ चमोली के पद पर जो है इस वर्तमान समय में कार्यरत हैं और विशेष करके कर्णप्रयाग का भी कार्यभार सीएमएस का संभाल रहे हैं। डॉक्टर साहब, सर्जन का जी।
सर्जन सर्जन
डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आ, सब लोगों के, वैसे तो पूरा इलाका, पूरा क्षेत्र और विशेषकर चमोली जनपद तो आपको एक एक बच्चा जानता है, लेकिन फिर भी मैं जो नए हमारे दर्शक हैं और जिनके जिनको जो है आपके बारे में अभी बहुत ज़्यादा पता नहीं है, तो एक संक्षिप्त आपका परिचय मैं चाहता हूँ।
जी जी। नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद। आ, मेरा परिचय बहुत बड़ा तो नहीं है। मैंने यहाँ महारानी लक्ष्मीबाई मेडिकल कॉलेज से एमबीबीएस और एमएस उत्तीर्ण करने के पश्चात मैं यहाँ ज्वाइन किया
जी।
फरवरी उन्नीस सौ बानवे में। तब ये उत्तर प्रदेश कंबाइंड स्टेट था, uttarakhand अलग से स्थापना नहीं हुई थी। तो यहाँ सर्जन का पद खाली था, उस पद पर मैंने ज्वाइन किया। और बहुत पहले से यहाँ, क्योंकि स्पेशलिस्ट रुकते नहीं थे पहाड़ में, तो लोगों को बड़ी आशाएं रही। और आते ही जिस दिन मैंने ज्वाइन किया उसी दिन कोई इमरजेंसी थी सर्जिकल, उसको मैंने ऑपरेट किया, जो संसाधन जो भी उपलब्ध थे उसी में। उसके पश्चात फिर दो चार दिन रुकने के बाद और भी जो सर्जिकल केस आए उनको मैंने ऑपरेशन किया। तो जनता में काफ़ी मतलब हर्ष की लहर हुई, उन्होंने मेरा काफ़ी स्वागत किया, मुझे बड़ा अच्छा लगा। उसके पश्चात से जो सर्जिकल यात्रा शुरू हुई तो जितने भी सीमित संसाधन थे थोड़े थोड़े उसमें ही हम जो डॉक्टर्स एनेस्थीसिया में ट्रेंड थे वो एनेस्थीसिया देते थे, हम लोग सर्जरी किया करते थे। कभी मुख्यालय से, कभी श्रीनगर बेस अस्पताल से एनेस्थेटिस्ट बुला के सर्जरी शुरू करी। और फिर हमने सभी मेजर सर्जरी जो भी मेडिकल कॉलेज में सीखी थी, gall bladder stone, kidney stone, appendicectomy, hernia, कई बार बड़े ऑपरेशन भी, कैंसर सर्जरी वगैरह भी सब यहाँ करने स्टार्ट की। उस समय सर्जन्स बहुत ज़्यादा थे नहीं, स्पेशलिस्ट पहाड़ पे चढ़ना पसंद नहीं करते थे, तो यहाँ की जनता के हाल बहुत बुरे थे। कई गर्भवतियाँ रास्ते में ही दम तोड़ देती थीं।
जी।
यहाँ से जो ख़ास तौर से बरसात में जब रोड्स ब्लॉक हो जाती थी तो कोई नीचे भी नहीं जा पाता था और सुदूर देहरादून में जाकर कोई अच्छी व्यवस्था स्वास्थ्य की मिलती थी। उसमें भी एम्बुलेंसेस का नेटवर्क भी इतना अच्छा नहीं था, तो लोग अपनी ही गाड़ियों से जाते थे। ख़ास तौर से गर्भवती मा, माताएँ या एक्सीडेंट के विक्टिम जो थे वो रास्ते में दम तोड़ दिया करते थे। तो उनको देखकर मुझे लगा कि मुझे यहाँ काम करना चाहिए। तब से मैं यहाँ काम करता आ रहा हूँ।
जी सर। आ, सर 1992 की बात है जब आपने जो है यहाँ पे ज्वाइन किया था और 31 साल का एक लंबा सफ़र, और इस बीच में आपने वो सेवाएं दी हैं जब आ, किसी डॉक्टर को जो है पहाड़ चढ़ाने की जब उस समय बात होती थी तो वो जो है रिजाइन कर देता था, लेकिन पहाड़ जाने के लिए जो है बहुत ही ज़्यादा उनको भय लगता था हर चीज़ से, क्योंकि तमाम चीज़ें सामने आ जाती हैं, मैं उनका जिक्र नहीं करूंगा।
जी जी। जी।
लेकिन आपने उस विकट परिस्थिति में भी यहाँ इस पहाड़ में जहाँ पर कि स्वास्थ्य सेवाओं के नाम पर कुछ था ही नहीं, उस समय जो है लोगों को एक जीवन देने का काम किया है। ये प्रेरणा कहाँ से मिली थी सर आपको? ये जज्बा कहाँ से था आपके अंदर?
देखिए, मेरा जन्म गांव में हुआ है, मेरठ ज़िले के। और सबसे पहले मुझे मेरी माँ से ही बताया गया कि मैं बचपन में बहुत बीमार हुआ, तो मेरी माँ मुझको रात को आधी रात के वक्त लेके गांव से मेरठ शहर तक आई।
जी।
उन्होंने मतलब मेरे से पहले जो भाई बहन थे वो किसी तरह मतलब इन इन्फेंट एज में ही डेथ उनकी हो गई थी, तो माँ बहुत चिंतित थी। तो वो मुझे लेकर रात में ही गांव से मेरठ तक आई और किसी प्रकार फिर मेरी प्राण रक्षा हो सकी। तो ये मेरे बैक ऑफ माइंड पे था कि डॉक्टर का बहुत अहम रोल होता है। तो उसके पश्चात जब मैं थोड़ा पढ़ा बड़ा हुआ तो जो सब्जेक्ट होते हैं वह बायोलॉजी वगैरह लिया। उसके पश्चात धीरे धीरे मेरा चिकित्सा में और सर्जरी में इंटरेस्ट डेवलप हुआ। और मुझे लगा कि मैं जब से पहली बार मेरे मन में आया कि मैं डॉक्टर बनूंगा तो यही लगा कि मैं सर्जन ही बनूंगा, और फिर मैंने उसी के लिए कोशिश की।
जी सर। अच्छा सर, ये जो है आपकी मतलब बचपन से ही एक लालसा थी कि या मैं लोगों की सेवा करूँ, एक डॉक्टर बन करके, सर्जन बन करके, और उसके बाद जो है आपने अपना जो भी कोर्स वोर्स किया होगा और तमाम सेवाएँ शुरू हुई हैं।
जी।
अब सवाल ये आता है सर कि जिस तरह से आपने यहाँ पे सेवाएँ दी हैं, अभी तक कितने केसेज आपके हो चुके होंगे? क्योंकि आप स्पेशली सर्जन के नाम से जाने जाते हैं, नाम तो लोगों को ज़्यादा पता नहीं होगा, लेकिन कर्णप्रयाग में सर्जन के नाम से जो है आपको जाना जाता है।
जी। जी। जी हाँ। देखिए, किसी भी डॉक्टर का बहुत बड़ा सम्मान है यदि उसे जनता रिकग्नाइज़ करती है और उसका पहचान बनती है। और मुझे सर्जन के नाम से पहचाना जाना बहुत पसंद है क्योंकि बेसिकली मैं सर्जन ही हूँ। अब सीएमओ का पदभार अभी ग्रहण किया है, लेकिन <clears throat> surgery मैं अभी भी एंजॉय करता हूँ। जब भी कोई इमरजेंसी या कोई केस होते हैं तो मैं अभी भी सर्जरी किया करता हूँ कर्णप्रयाग अस्पताल में। जब मैंने यहाँ आके सर्जरी शुरू की थी तो बहुत बड़े केस यहाँ नहीं हो पाते थे, एनेस्थेटिस्ट भी यहाँ नहीं रुकते थे और फिजिशियन या जिस जिस एक सेटअप की आवश्यकता होती है एडवांस सर्जरी करने के लिए, वो यहाँ थे नहीं। लेकिन लोगों की आवश्यकता और मन में जज्बा था, उनकी आवश्यकता को देखते हुए ये लगता था कि यहाँ सर्जरी करना चाहिए क्योंकि लोगों को यहाँ बहुत आवश्यकता है।
जी।
कोई सर्जन जिला मुख्यालय पे भी कई कम समय ही ठहर पाते थे। कहीं भी कोई आता था तो आने से पहले वो ट्रांसफ़र के कोशिशों में लग जाता था। जितनी मेरा भी ट्रांसफ़र हुआ, मेरे साथी लोगों ने भी कहा कि अब बहुत तुमने पहाड़ पे सर्विस कर ली पाँच साल, आप आप नीचे उतर आओ। लेकिन बार बार पब्लिक ने उसको रुकवाया और फिर मैं भी उनके अनुरोध को टाल नहीं सका और आवश्यकता देखते हुए फिर यहीं रहना मैंने स्वीकार किया।
जी।
और सभी प्रकार की सर्जरी, इस बीच में यहाँ जो भी सर्जरी आती थी, जो मैं कर सकता था, मैंने शुरुआत की उसको करने की। Routine surgery, gall bladder, kidney stones, hysterectomy, hernia, haemorrhoids, ये सभी प्रकार की सर्जरी तो आम होती है। जो इमरजेंसी सर्जरी होती थी, जैसे कोई परफोरेशन है या ऑब्स्ट्रक्शन हो गया इंटेस्टाइन का या ट्रॉमा है, पहले जो इंजरी हो जाती थी एक्सीडेंट में लोगों को, तो उसमें भी स्प्लेनेक्टमी या इसकी ज़रूरत पड़ती थी, वो सब भी सीमित संसाधनों में की।
जी।
तत्पश्चात उन्नीस सौ चौरानवे में uttarakhand आंदोलन प्रारंभ हुआ। उस दौरान लगभग सभी डॉक्टर, सारे अस्पताल वगैरह के से डॉक्टर अपने अपने घर चले गए। उस समय उत्तर प्रदेश था तो काफ़ी कुछ डॉक्टर उत्तर प्रदेश से थे, वो सब घर चले गए, लेकिन मैं यहीं रुका रहा। और उस आंदोलन में गोली गोलीबारी भी हुई गौचर में, उसमें भी एक लड़का था कुलदीप चौधरी, बहुत सारे लोग घायल हुए, उसमें कुलदीप चौधरी थे, उनको थ्रू एंड थ्रू चेस्ट एक राइफल वुंड हुआ, तो यहाँ लाया गया उसको।
जी।
बहुत ही टर्मिनल कंडीशन थी तो लेकिन उनको कहीं भेज भी नहीं सकते थे।
जी।
अगर यहाँ क्योंकि दूर दूर तक कोई हॉस्पिटल उपलब्ध नहीं था भेजते तो रास्ते में ही उनकी मृत्यु निश्चित थी।
जी। दम तोड़ जी, जी।
तो मैंने उनसे कंसेंट लेके कि भाई जो मैं कर सकता हूँ यहाँ करूँगा, उन्होंने कंसेंट दी कि जो होगा देखा जाएगा, डॉक्टर साहब आप ऑपरेट करिए।
जी।
तो मैंने कोशिश किया उनका थोराकोटमी मैंने उस समय पे की, क्योंकि मेडिकल कॉलेज में हमको सिखाया गया था इमरजेंसी सर्जरी किस तरह से करना चाहिए रूरल एरिया में।
जी। जी।
तो उसकी थोराकोटमी की
जी।
और किसी प्रकार वो बच गया। उसका बहुत बड़ा ऑपरेशन तीन चार घंटे चला।
जी।
आ, उसका लीवर भी रप्चर था और थोड़े से चेस्ट के स्ट्रक्चर बच गए थे, लेकिन थ्रू एंड थ्रू वो गोली पार हो गई थी।
जी। जी सर।
तो उसको हमने लेप्रोटमी भी की, थोराकोटमी भी की, उसमें ड्रेन वगैरह रखी और उसको लगभग उस समय हमने ब्लड बैग मंगाए, उसको तीस पॉइंट तीस यूनिट ब्लड चढ़ा।
जी।
लोगों ने यहीं दिया, बहुत हुजूम इकट्ठा हुआ।
जी, जी।
कर्णप्रयाग में कर्फ्यू लग गया था उस दिन आंदोलन को लेकर, और काफ़ी दबाव भी रहा कि इस पेशेंट को यहाँ से शिफ्ट करो, नहीं तो यहाँ स्थिति विस्फोटक होगी, लोग उद्वेलित थे।
जी। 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 जी, जी। जी, जी।
तो लेकिन पेशेंट को देखते हुए मैंने फिर मना किया, मैं इसको शिफ्ट नहीं करूँगा, यहीं देखेंगे, और वरना इसको शिफ्ट करेंगे इस स्थिति में तो रास्ते में जान जा सकती है।
जी। जी। दम तोड़ रहे हैं। जी, जी।
तो अंततोगत्वा वो मरीज़ फिर ठीक हो गया, तीन महीने अस्पताल में रहा।
जी।
अभी वो एक सर्विस में लगे हुए हैं, uttarakhand आंदोलनकारी कुलदीप चौधरी हैं, गौचर के रहने वाले हैं।
जी। जी, जी, जी। जी, जी, हाँ, ज वो काफ़ी फ़ेमस अब हुए हैं।
जी।
जी।
तो उसके बाद से फिर uttarakhand ये चलता रहा, आंदोलन चला काफ़ी दिन, और लोगों में और कुछ विश्वास जगा होगा उसके बाद उन्होंने फिर मुझको जब भी ट्रांसफ़र हुआ फिर जाने नहीं दिया, तो मैं अपना सर्जरी यहाँ करता रहा।
जी। जी।
कालांतर में मेरी वाइफ तब तक सर्विस में नहीं थी, उनका सिलेक्शन फिर यूपी प्रदेश था तो रामपुर के लिए हो गया।
जी। जी।
रामपुर में फिर एक मौका था मेरे लिए कि मैं कपल पोस्टिंग में नीचे उतर जाऊं, तो लोगों ने भी कहा कि अब पहाड़ से नहीं उतर आओ, वाइफ के साथ पोस्टिंग का आप एप्लीकेशन दे दीजिए लखनऊ में और कह दीजिए कि मेरे को भी वाइफ के साथ यहाँ पोस्ट कर दें।
जी, हाँ जी। जी, जी। जी।
लेकिन यहाँ के जो उस समय डायरेक्टर हिल्स थे डॉक्टर I S पाल साहब, उन्होंने कहा कि वाइफ को भी यहाँ ले लो, यहाँ लोगों को आवश्यकता है स्पेशलिस्ट केयर की और कम गायनेकोलॉजिस्ट की।
जी, जी। जी, जी, जी।
तो मैंने वाइफ को समझाया कि यहाँ लोगों को ज़रूरत है, तो उन्होंने भी फिर यहाँ आना के लिए अपना स्वीकार कर लिया और फिर रामपुर से अपना ट्रांसफ़र यहाँ के लिए मॉडिफाई कर लिया।
जी। जी सर।
तो उस दिन से वो भी मेरे से कंधे से कंधा मिलाकर मेरे साथ कार्य कर रही हैं और गायनेकोलॉजिस्ट के आने से यहाँ ख़ास तौर से जो कॉम्प्लिकेटेड डिलीवरीज होती थी, जो दूर दराज से 100-100 किलोमीटर से लाई जाती थी, उस समय तो 30-40 किलोमीटर पहले पैदल चलते थे कुछ गाँवों से, फिर रोड हेड पे आते थे, तब रात को 12-1 बजे यहाँ पहुँचते थे।
जी, जी। जी। जी जी।
तो कभी बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड जटिल प्रसव यहाँ शुरू की हमने सीमित संसाधनों में, और उससे लोगों को
जी। जी जी। बहुत राहत मिली है, बहुत सारी जानें भी बची हैं।
राहत मिली। तो लोगों हाँ लोगों ने सम्मान भी फिर बहुत दिया।
जी।
और कई लोग कहते भी थे कि भाई पहाड़ में तो इसका डिस्क्रिमिनेशन है, पहाड़ और प्लेन का डिस्क्रिमिनेट करते हैं लोग, उसका मतलब एक क्षेत्रवाद होता है।
जी। जी। जी जी जी।
मुझे इसका कभी ऐसा अनुभव नहीं हुआ।
एहसास नहीं हुआ। जी जी
हाँ, तो क्योंकि अगर आप मन से काम करते हैं तो फिर पब्लिक आप कहीं भी हों, सम्मान आपको मिलता ही है।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल।
तो उन्होंने दिया, फिर भरपूर सम्मान मुझे पब्लिक से भी मिला।
बिल्कुल सर। डॉक्टर साहब, जैसे कहा भी जाता है कि धरती पर भगवान जो है डॉक्टर, और आप दोनों पति पत्नी जो है जिस तरह से यहाँ पर सेवा दे रहे हैं और दी है अभी तक, शायद ही मतलब कोई उत्तराखंडी इस तरह से करे या जो लोग बाहर के लोग भी हैं अभी तक इस तरह की कोई मिसाल देखने को नहीं मिली है।
जी। आ, हाँ नहीं, कुछ लोग हैं, ऐसा नहीं कि सभी लोग ऐसे होते हैं।
हम्म।
हालांकि ज़्यादातर लोग पहाड़ की विभीषिका से घबरा जाते हैं।
जी।
हम भी जब लोग आए थे, इवन आज भी अगर बारिश होती है तो नलों में पानी भी आना बंद हो जाता है, कभी कभी गंदा पानी आता है आजकल भी।
जी। जी।
जब हम शुरू में यहाँ आए थे तो ये घर से यहाँ तक अस्पताल तक आने के रास्ते कच्चे थे, उस पर रात में कभी कॉल पे आते थे बारिश में तो दो चार बार फिसले भी।
बिल्कुल। पिछले भी। जी।
तो अब तो स्थितियाँ काफ़ी सुधर गई हैं, विकास हुआ है उस समय से अब तक तीस सालों में।
जी। जी जी जी।
और जब मैंने ज्वाइन किया था, आज की तारीख में स्पेशलिस्ट आने को यहाँ तैयार नहीं है, लेकिन आज से तीस इकतीस वर्ष पहले तो आप सोच सकते हैं कि क्या स्थिति रही होगी।
तैयार नहीं है। बिल्कुल।
लेकिन शायद जो हमारे मेडिकल टीचर्स थे या गांव का जो बैकग्राउंड था, जो हमने विभीषिका गांव की देखी थी, माँ ने हमें बताया था कि गांव में क्या हालत होती है बच्चों की या स्वास्थ्य के
जी। जी।
आवश्यकताओं की, गांव में दूर दराज तक भी कोई सुविधा मिलती नहीं है।
जी।
तो बैक ऑफ माइंड में ऐसी चीज़ें रही होंगी। और फिर यहाँ के स्थितियाँ देखने के बाद फिर लगा कि मुझे यहीं सेवा करनी चाहिए।
निश्चित तौर पर। जी। डॉक्टर साहब, अब बात आती है कि आ, हम अभी जो है आ, उस समय की अगर बात करें, इकतीस साल पहले और वर्तमान स्थिति में, जैसे हम कर्णप्रयाग अस्पताल की बात करें या वर्तमान समय में आपके पास गोपेश्वर भी और पूरा जनपद है, ओवरऑल जनपद की हम अगर बात करें तो क्या स्थिति है हमारे स्वास्थ्य विभाग
जी। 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 अब देखिए, पहले जब मैंने यहाँ ज्वाइन किया था उसके बाद भी 20-25 सालों तक आ, डॉक्टर्स पहाड़ पे आना नहीं चाहते थे, ख़ास तौर से विशेषज्ञ तो बिल्कुल ही नहीं आते थे, बहुत कम लोग यहाँ ज्वाइन करते थे विशेषज्ञ।
की? जी।
इवन एमबीबीएस डॉक्टरों की भी कमी थी। हमारे पास अस्पताल तो स्थापित थे लेकिन उनमें चिकित्सक नहीं थे।
नहीं
धीरे धीरे चिकित्सक आने शुरू हुए। अब वर्तमान समय में हमारे पास लगभग हर अस्पताल में, दूर दराज अस्पताल में भी चिकित्सक हैं। जब मैंने यहाँ ज्वाइन किया था तो यहाँ कोई मेडिकल कॉलेज भी उस प्रदेश में नहीं था। इस प्रदेश में आ, हम लोगों के यहाँ रहते हुए हम यहाँ से देहरादून ही रेफ़र करते थे, तो दून अस्पताल या कभी दिल्ली या चंडीगढ़ यहाँ से केस जाते थे।
जी। जी।
तो धीरे धीरे मेडिकल कॉलेज स्थापित हुए। जौली ग्रांट की स्थापना हम लोगों के सामने ही देखते हुए हुई।
जी।
उसके पश्चात बेस हॉस्पिटल का उच्चीकरण होता रहा।
हम्म,
कालांतर में इसको भी मेडिकल कॉलेज बना दिया गया और नए अस्पताल यहाँ इस क्षेत्र में भी खुले।
जी।
और अब लगभग चिकित्सकों की कमी वर्तमान समय में पूरी हो गई है। हमारे पास अभी पर्याप्त संख्या में चिकित्सक उपलब्ध हैं, क्योंकि प्रदेश में भी कई मेडिकल कॉलेज खुल गए हैं और उनमें चिकित्सकों को ग्रामीण क्षेत्रों में सेवा देना अनिवार्य है।
जी। जी। जी जी।
तो अभी चिकित्सकों की कमी हम काफ़ी हद तक दूर कर पाए हैं हमारी सरकार।
जी सर, और इसके साथ अगर सर मैं बात करूं कि जैसे हमारे पास तमाम जो उपकरण हैं, चिकित्सा के उपकरण हैं, जैसे एमआरआई की मैं बात करूं, सीटी की मैं बात करूं, एक सीटी के लिए भी हमें बहुत दूर श्रीनगर दौड़ना पड़ता है।
जी।
तो अब हमारे अस्पतालों की ओवरऑल स्थिति क्या है?
सीटी के लिए क्योंकि एक ट्रेंड रेडियोलॉजिस्ट की ज़रूरत होती है। रेडियोलॉजिस्ट कम संख्या में उपलब्ध हैं, जैसा कि मैंने कहा कि स्पेशलिस्ट कम चढ़ते हैं पहाड़ के ऊपर, लेकिन रेडियोलॉजिस्ट हैं।
जी। जी।
जहाँ जहाँ रेडियोलॉजिस्ट हैं वहाँ वहाँ सीटी स्कैन की स्थापना की जा रही है। श्रीनगर मेडिकल कॉलेज में वर्तमान में सीटी उपलब्ध है और एक सीटी हमारे ज़िले में भी गोपेश्वर जिला चिकित्सालय में स्वीकृत हो चुका है, उसकी फाइनेंशियल सैंक्शन भी हो गई है और वर्ल्ड बैंक के माध्यम से बहुत जल्दी सीटी स्थापित हो जाएगा।
जी। जी सर, और कर्णप्रयाग की अगर बात
कर्णप्रयाग, हाँ, कर्णप्रयाग में भी सिमली में एक नया अस्पताल, बेस अस्पताल बना है, जो कि अच्छा और state of the art building उसकी बनाई गई है। उसको भी हम लोग इक्विप कर रहे हैं धीरे धीरे। उसमें डिजिटल एक्सरे स्थापित हो चुका है और अल्ट्रासाउंड मशीन आ चुकी है।
जी।
एक सीटी स्कैन की डिमांड उसके लिए भी भेजी गई है।
जी सर।
रेडियोलॉजिस्ट उपलब्ध होंगे तो सीटी स्कैन उसमें लगवा दिया जाएगा।
जी। सर अब जैसे सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों की हम बात करें, आ, हमारे इलाके की अगर मैं बात करूं नागराज पोखरी क्षेत्र की, तो लगभग बहत्तर ग्राम सभाओं का एकमात्र स्वास्थ्य केंद्र है सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र।
जी जी।
लेकिन सर वहाँ पर देखा जाता है कि अक्सर जो है वहाँ रेफर जो है केस, क्योंकि वहाँ पर ना तो एक्सरे की व्यवस्था है ना अल्ट्रासाउंड की व्यवस्था, और गर्भवती महिलाओं को बहुत समस्या का सामना करना पड़ता है।
आ, इसके लिए हमने एक आ, एक प्लान बनाया है ज़िले में, क्योंकि मैं बहुत लंबे समय से यहाँ कार्यरत रहा।
जी।
पोखरी उस समय पीएचसी हुआ करता था और ब्रिटिश पीरियड की बिल्डिंग थी वहाँ बनी हुई, वो अब सीएचसी बन गया है पोखरी, और पर्याप्त मात्रा में वहाँ चिकित्सक भी हैं।
जी जी। बन चुका है जी। जी।
जो पोखरी के आसपास के भी अस्पताल हैं, हापला है, रोहता सिमलासू है, और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र अन्य भी स्थापित हो गए हैं, उनमें भी चिकित्सक आ गए हैं।
जी। जी जी जी। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र। जी।
एक्सरे मशीन पोखरी में है, वो कार्यरत भी है, और अल्ट्रासाउंड मशीन भी पोखरी में है, किंतु रेडियोलॉजिस्ट न होने के कारण वो चालित नहीं हो पा रही है।
जी। नहीं भर
रेडियोलॉजिस्ट उपलब्ध होंगे तो उसको भी चालू कर लिया जाएगा। अल्ट्रासाउंड मशीन और एक्सरे मशीन दोनों वहाँ पर है, लैब भी स्थापित है।
जी सर।
इस बीच जब तक रेडियोलॉजिस्ट नहीं है तो आ, हमने एक एक दिन निश्चित किए हैं। आ, जो इधर के ब्लॉक हैं, पोखरी, गैरसैंण, नारायणबगड़ और थराली, देवाल, इनको हम लोग कर्णप्रयाग में एक एक दिन निश्चित करते हैं। जो ख़ासतौर से गर्भवती महिलाएं हैं उनके जो चेकअप होते हैं उनके लिए यहाँ एक दिन निश्चित है।
महिलाएँ हाँ। जी। जी।
और जोशीमठ, दशोली, घाट, इन ब्लॉक्स के लिए गोपेश्वर में एक एक दिन निश्चित है।
जी।
तो यहाँ की गर्भवती महिलाओं के एक तरह से एक मेला लगा के अल्ट्रासाउंड वहाँ किए जाते
जी। तो साहब एक सवाल मैं बीच में इसका करना चाहूँगा कि जो रोहता का प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है, वहाँ से बार बार शिकायत आती है, जबकि डीएम साहब के भी संज्ञान में ये बात एसडीएम साहब के आए हैं कि वहाँ पर जो चिकित्सक हैं, जो कर्मचारी हैं, वो लोग जो है हफ्ते में एक दो दिन रहते हैं, बाकी जो है वहाँ गायब रहते हैं, खाली रजिस्टर भरा जाता है। उसमें भी कुछ सोचा है आपने कि उन लोगों को?
हैं। नहीं, इसमें ये सुनिश्चित किया जा रहा है कि हर दूर दूराज से स्थित अस्पतालों में चिकित्सक मौजूद रहें।
जी।
उसके लिए उनको निर्देशित किया गया है, जो भी उनके कंट्रोलिंग अस्पताल हैं, जैसे सीएचसी पोखरी है, कि आप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सबकी उपस्थिति सुनिश्चित करें, रोज़ उनका अटेंडेंस का वो मंगाएं।
हम्म। जी। जी।
तो अब ये सुनिश्चित की गई है दूर से दूर के अस्पतालों में भी, क्योंकि संचार सुविधाएं अब उपलब्ध हैं, तो हम लोग पता लगा सकते हैं कहाँ पर चिकित्सक मौजूद है, कहाँ पर नहीं।
जी। जी। जी सर। हाँ सर, अब बात आती है चार धाम यात्रा की, क्योंकि ये चार धाम यात्रा का बहुत मेन रूट है कर्णप्रयाग से लेकर गोपेश्वर तक का, और उप, उसके ऊपर जोशीमठ और तमाम हमारे स्थान हैं।
जी। जी।
तो ओवरऑल स्थिति क्या है हमारे, जैसे कोई इमरजेंसी केस आ जाता है या कोई जो है मरीज को जो है कहीं चोट लग जाती है, कोई एक्सीडेंटल हो जाता है, तो उस स्थिति में आप लोग किस तरह से संभाल रहे हैं ये सब कुछ?
देखिए, गोपेश्वर में हमारे पास सर्जन, ऑर्थोपेडिक सर्जन, दो ऑर्थोपेडिक सर्जन है, एक जनरल सर्जन है, गायनेकोलॉजिस्ट भी हैं, ये उपलब्ध हैं। तो जो यदि उधर से पेशेंट गोपेश्वर लाया जाता है तो वहाँ भी ये सुविधा उपलब्ध है। और यहाँ पर भी सर्जन, गायनेकोलॉजिस्ट और दो ऑर्थोपेडिक सर्जन हमारे पास हैं।
जी।
यहाँ ब्लड स्टोरेज की सुविधा है, गोपेश्वर में ब्लड बैंक उपलब्ध है। तो जो केसेस यहाँ मैनेज हो सकते हैं उनको यहीं मैनेज करते हैं। सर्जरी के या जिनको ऑर्थोपेडिक सर्जरी, जनरल सर्जरी या गायनिक सर्जरी की आवश्यकता होती है। ट्रॉमा जितना है मैनेज हो सकता है उसको करते हैं। जिसमें पॉलीट्रॉमा होता है, जिसको भेजने की आवश्यकता पड़ती है न्यूरो सर्जरी के लिए, उसको फिर बाहर रेफ़र किया जाता है मैनेज करने के पश्चात।
जी सर। अ, सर अगर अ, बात की जाए ओवरऑल पूरे जनपद में स्वास्थ्य व्यवस्थाओं की, जैसे जो हमारे दूरस्थ क्षेत्र के गांव हैं जहां पर जो है लोग अभी भी जो है बड़ी समस्याओं में हैं, वो बड़े अस्पतालों या छोटे अस्पताल तक भी नहीं पहुंच पाते, उनके लिए भी कुछ सोचा है?
जी। हाँ, इसके लिए बड़ी अभिनव पहल शुरू की है जिला चमोली ने।
जी।
जिला प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग, समाज कल्याण विभाग, इन सब के समन्वय से एक स्कीम हम लोगों ने शुरू की है कि हम सारे स्पेशलिस्ट लेकर ज़िले के सबसे दूरस्थ जो भी जगह हैं, जहाँ पर बहुत सारे आठ दस गांव के लोग एक साथ इकट्ठे हो सकते हैं, वहाँ पर कैंप लगाते हैं।
जी।
तो सारे स्पेशलिस्ट ओपीडी सेवाएं वहाँ दे दी जाती हैं। तत्पश्चात जो भी केसेस छांटे जाते हैं सर्जरी के लिए या स्पेशलिटी ट्रीटमेंट के लिए, उनको फिर यथास्थान रेफ़र कर दिया जाता है। उसका हमारे पास पूरा एक डेटाबेस तैयार है कि कितने हमने पेशेंट आज तक देखे और कितने उसमें सर्जरी हुए, कितनों को बाहर भेजा गया। और यदि उनको टर्शरी अस्पतालों में भी भेजने की आवश्यकता पड़ती है, जैसे AIIMS Rishikesh, Jolly Grant, Dehradun medical college या श्रीनगर मेडिकल कॉलेज, तो उनको फिर वहाँ पर भी एम्बुलेंस के थ्रू भेजा जाता है।
जी। जी। जी सर।
तो इसका इसका ये पहल करने का मकसद ये था कि दूर दराज के लोग जो है, जो अस्पतालों तक नहीं आ पाते, कई बार अपनी बीमारी को नेगलेक्ट भी करते हैं, उसको नज़रअंदाज करते रहते हैं, तो उससे रोग बढ़ जाता है। वो सोचते हैं कि हम आज जाएंगे कल जाएंगे, तो कई बार दूर क्षेत्र होने के कारण, कई बार पारिवारिक समस्याओं के कारण, कई बार किसी परिवार में कोई फंक्शन होने के कारण वो दिखा नहीं पाते।
जी। जी।
तो इसलिए हम सरकार और अस्पताल को जनता के द्वार तक ही ले जाते हैं।
जी सर।
वहाँ पर ओपीडी सर्विस देके फिर उसमें से केस छांट के उनको यहाँ बुला लेते हैं।
जी।
अल्ट्रासाउंड करना, एक्सरे करना, तो जो भी निकटस्थ अस्पताल जहाँ ये उपलब्ध हैं अल्ट्रासाउंड और एक्सरे, वहाँ उनको लाकर ये सुविधाएं दे दी जाती हैं।
जी। जी।
डायग्नोसिस बनने के उपरांत यदि किसी की सर्जरी होनी है तो उसे कर्णप्रयाग या गोपेश्वर ले आया जाता है, ऑर्थोपेडिक सर्जरी होनी है तो यहाँ ले आया जाता है। जो यहाँ के स्तर पर मैनेज नहीं हो पाता उसको टर्शरी अस्पताल पर भेजा जाता
सर ओवरऑल अब उसका इम्पैक्ट भी देखने को मिल रहा है। डॉक्टर साहब अब बात आती है जी कि आपने इकतीस साल का जो लंबा सफ़र यहाँ पे तय कर लिया है और लोगों के जहन में सिर्फ और सिर्फ आपका नाम है कर्णप्रयाग में सर्जन, तो सर अभी तक कितनी सर्जरियां आपकी हो चुकी होंगी?
है। जी। जी। नेगी जी, अभी तक अंदाज से लगभग ढाई लाख के करीब सर्जरी यहाँ मैं कर चुका हूँ।
ओवरऑल?
ओवरऑल मतलब मेजर केसेस भी हो गए होंगे डेढ़ लाख के लगभग, और इसी में माइनर ऑपरेशन भी लगभग एक सवा लाख तक हुए होंगे।
जी। जी।
इन जनरल सर्जरीज के बावजूद अलावा मैं पूरे ज़िले में घूमकर हर जो भी अस्पताल हैं हमारे जहाँ पर माइनर सर्जरी हो सकती है, वहाँ पर परिवार कल्याण के शिविर लगाए जाते हैं और प्रतिवर्ष लगभग डेढ़ से दो हज़ार तक परिवार कल्याण के ऑपरेशन महिला एवं पुरुष नसबंदी होती है प्रतिवर्ष।
जी। जी। जी।
तो चमोली जिला उसमें भी लगभग प्रथम स्थान पर प्रदेश में रहता है परिवार कल्याण के अचीवमेंट।
जी सर। जी सर। अच्छा, ओवरऑल अगर मैं बात करूँ कि अ, अभी तक जिन लोगों को पता नहीं है, लोगों के दिमाग में सीधा सीधा ये रहता है सर्जरी करनी है तो देहरादून ले जाना है या जो है अब श्रीनगर का मेडिकल कॉलेज है, तो आपके द्वारा जो है किस तरह का संदेश जो है आप लोगों को दे रहे हैं कि आपके पास किस तरह की सुविधा है, या जो लोग बहुत खर्चा नहीं उठा सकते हैं आप उनको यहाँ पर किस तरह की सुविधा दे सकते हैं?
जी। जी। जो भी रूटीन सर्जरी है जो लोग हम यहाँ कर सकते हैं, मतलब मैक्सिमम सर्जिकल केसेस यहाँ करे जा सकते हैं, वो कर लेते हैं हम लोग।
जी।
जिनको कि जैसे बहुत बड़ी मेजर कैंसर सर्जरी है या किसी को कीमोथेरेपी की आवश्यकता है या बहुत बड़ी सर्जरी कोई होनी है, उसको रेफ़र करना आवश्यक होता है।
जी। जी।
तो उसको डायग्नोस करके यथासंभव यथाशीघ्र उसको रेफ़र कर देते हैं।
जी। जी।
उसके पश्चात यहाँ ज़िले में उसकी सुविधा भी सरकार द्वारा उपलब्ध कराई गई है कि जो बाहर से टर्शरी अस्पतालों से कैंसर सर्जरी या एडवांस सर्जरी के केसेस होते हैं, उनकी कीमोथेरेपी भी यहाँ पर करवा दी जाती है।
जी। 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 जी सर।
सरकार के द्वारा ये भी एक अभिनव पहल की गई है कि कीमोथेरेपी यहाँ जिला मुख्यालय पर उपलब्ध है।
जी सर।
तो जो कैंसर सर्जरी मान लिया पेशेंट दिल्ली, पीजीआई चंडीगढ़ या अन्य अस्पतालों से, देहरादून के अस्पतालों से कराकर आ जाते हैं अपने गांव में, उसको यहाँ कीमोथेरेपी की सुविधा मिल जाती है।
हम्म।
इसके अतिरिक्त अब तो काफ़ी स्वास्थ्य के क्षेत्र में बहुत सुधार आ गया है। कर्णप्रयाग में भी लगभग प्रत्येक ज़िले में जो डायलिसिस के रोगी हैं, जिनका किडनी ट्रांसप्लांट हुआ है या जिनका होना है, जो ट्रांसप्लांट की वेट में है, प्रतीक्षा में है, या जिनको क्रॉनिक रीनल डिजीज़ है और जो डायलिसिस पर हैं, तो बार बार डायलिसिस हफ्ते में एक बार या दो बार करानी पड़ती है, उनको बहुत खर्चा भी आता है।
जी। जी।
तो इसको देखते हुए सरकार के द्वारा एक मुफ्त डायलिसिस की योजना भी शुरू की गई है।
जी।
हमारे कर्णप्रयाग में ही ट्रॉमा सेंटर में लगभग 40 डायलिसिस प्रति सप्ताह की जाती हैं। तो पूरे ज़िलों के, पूरे ज़िले के डायलिसिस रोगी यहाँ रजिस्टर्ड हैं, वो अपनी अपनी बारी पे डायलिसिस यहाँ करा सकते हैं। तो उस तरह से भी उनको बाहर जाने की अब आवश्यकता नहीं है।
जी सर। और अंत में सर आपसे एक संदेश जो जनता के लिए है कि किस तरह से जो है आप जो है यहाँ पर स्वास्थ्य सेवाओं का लाभ ले सकते
आ, जनता के लिए संदेश है कि क्योंकि पहाड़ में प्राइवेट सेटअप है नहीं, बड़े शहरों में तो प्राइवेट नर्सिंग होम और बड़े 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 अस्पताल प्राइवेट भी खुले हुए हैं, लेकिन पहाड़ पे पूरी स्वास्थ्य व्यवस्था सरकारी व्यवस्था के भरोसे ही है। आ, सरकार इसके लिए बहुत संवेदनशील है। हमारे माननीय मंत्री जी बार बार यहाँ चक्कर लगाते हैं सभी इंटीरियर्स में, काफ़ी घूमते हैं वो स्वास्थ्य सेवाओं का जायजा लेने के लिए। और उच्च स्तर के अधिकारीगण जैसे सचिव महोदय ने भी यहाँ कई बार यात्राएं की, इंटीरियर में वो दूरस्थ सीमांत गांव तक भी गए और बद्रीनाथ भी उस समय, क्योंकि बद्रीनाथ पट खुलने से पहले व्यवस्थाएं देखनी थी तो पैदल जाना पड़ा, पैदल हम लोग गए, माननीय सचिव महोदय भी उसमें आए और केदारनाथ भी पैदल यात्रा की। वर्तमान में जो चार धाम यात्रा चल रही है उसकी तैयारियों के देखने के लिए कई बार सभी लोग जागरूक हैं और स्वास्थ्य सेवाओं के प्रति भी पहले से ही उच्चाधिकारी एवं सरकार का ध्यान इस ओर है। आ, मैं समझता हूँ कि जनता को भी अब पहले से बेहतर स्वास्थ्य सुविधा का लाभ मिल रहा होगा, क्योंकि लगभग प्रत्येक अस्पताल में हमारे पास चिकित्सक भी उपलब्ध हैं, संसाधनों की भी कोई कमी नहीं है, बजट की उपलब्धता भी चिकित्सा के क्षेत्र में पहले से बहुत सुधर गई है और कोई मशीन का भी अभाव नहीं है।
जी।
यदि हमारे पास उस स्पेशलिटी के स्पेशलिस्ट चिकित्सक उपलब्ध होते हैं तो मशीन की उपलब्धता भी हो जाती है, चाहे वो कितनी भी महंगी मशीन क्यों ना हो। यदि हम डिमांड करते हैं और हमारे पास उसका स्पेशलिस्ट उपलब्ध है तो मशीन मुहैया करा दी जाती है।
जी। जी सर।
उस हिसाब से अब धीरे धीरे विकास काफ़ी हुआ है, ये मैं मानता हूँ।
मतलब स्वास्थ्य की स्वास्थ्य के क्षेत्र में जो है काफ़ी प्रगति जो है हो रहा है।
जी, स्वास्थ्य के क्षेत्र में मतलब हर क्षेत्र में प्रगति हुई है पहले से, लेकिन स्वास्थ्य के क्षेत्र में भी विकास अब और पहले से प्रगति दिखाई दे रही है।
जी।
ख़ासतौर से मानव संसाधन की पहले जो कमी थी वो काफ़ी हद तक दूर हुई है।
जी।
मुझे उम्मीद है कि मेडिकल कॉलेज जब तक चल रहे हैं फिर धीरे धीरे स्पेशलिस्टों की उपलब्धता भी यहाँ सुनिश्चित की जाएगी।
जी।
और एक सरकार ने एक और भी स्कीम शुरू की है, you coat we पे, तो जो स्पेशलिस्ट चिकित्सक यहाँ इंटीरियर में सेवा देना चाहते हैं उनको काफ़ी अच्छे वेतन पर यहाँ रख लिया जाता है। लगभग उसमें तीन से साढ़े तीन लाख रुपए तक भी सरकार वेतन दे रही है स्पेशलिस्टों को प्रति माह, जो कि मैं समझता हूँ कि काफ़ी अच्छा एक वेतन है, उसमें कोई भी स्पेशलिस्ट यहाँ आ सकता है।
जी। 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 पैकेज
चारधाम यात्रा में भी सरकार ने ये इंसेंटिव शुरू किया है कि जो डॉक्टर दूरस्थ बद्रीनाथ या ऊपर हेमकुंड साहिब में या केदारनाथ में, गंगोत्री यमुनोत्री में अपनी सेवाएं देंगे तो उनको उनके वेतन से ऊपर एक अच्छा इंसेंटिव सात सौ रुपये से लेकर हज़ार रुपये प्रतिदिन तक उनके वेतन के अतिरिक्त दिया जाएगा।
जी। जी जी प्रोत्साहन राशि।
तो सरकार के प्रयास हो रहे हैं ऊपर डॉक्टर्स को चढ़ाने के लिए। सरकार तो हमेशा से ही गंभीर रही है, लेकिन खाली सरकारों के गंभीरता से भी काम नहीं चलता है। हम चिकित्सकों का भी ये दायित्व है कि हम अपने जीवन का एक हिस्सा कम से कम एक वंचितों की सेवा के लिए दें इंटीरियर में।
जी।
तो मैं चिकित्सक कम्युनिटी का भी आह्वान करता हूँ कि प्लेन या मैदानी ज़िलों में तो बहुत चिकित्सक और रोगियों का रेशो काफ़ी अच्छा है, लेकिन अभी भी पहाड़ के दूरस्थ क्षेत्रों में स्पेशलिस्टों की कमी है। तो मैं आह्वान भी करूंगा कि जो स्पेशलिस्ट मित्र हैं वो अपने जीवन का कम से कम एक हिस्सा कुछ वर्ष इन पहाड़ के वंचित क्षेत्रों की सेवा में भी लगाएं। सरकारें तो चाहती हैं, सरकारों ने आपके लिए मतलब अच्छे वेतन का भी इंतजाम किया है। तो मैं समझता हूँ कि हर आदमी अपने कम से कम युवावस्था में यहाँ कुछ वर्ष ज़रूर दे सकता है।
जी सर। डॉक्टर साहब, आप हमारे खास कार्यक्रम खास मुलाकात में आपने तमाम जानकारियाँ दी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ सीएमओ चमोली, जो चिकित्सा सेवा के लिए एक मिसाल बने हैं, जिन्होंने तत्कालीन समय में जबकि यहाँ पर किसी भी प्रकार की कोई सुविधा नहीं थी और आते ही पहले दिन से ही जो है अपना समर्पण, अपनी सेवा मानव जीवन के लिए दी है, लोगों को जीवन, लोगों के जीवन को बचाने के लिए दी है। जिनका साफ तौर पर ये कहना है अपने साथी डॉक्टरों से जो मैदानी क्षेत्रों में सेवारत हैं, बशर्ते वो वहाँ भी बहुत अच्छी सेवाएं दे रहे होंगे, लेकिन एक बार वो पहाड़ों के लिए जो हमारे नौ जनपद पहाड़ के हैं उनको लिए भी जो है उन्होंने आह्वान किया है कि वो एक मानव सेवा के लिए समर्पित हो। आपको मिलेंगे फिर एक नई शख्सियत के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।